हाल ही में घुड़सवारी खेल के लिए अर्जुन पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? A P V Sindhu, B Mary Kom, C Saina Nehwal, D Divyakriti Singh. जवाब है डी दिव्यकृति सिंह। 10 से 18 जनवरी 2024 तक स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक 2024 के आयोजन के लिए कौन सा सरकारी विभाग जिम्मेदार है? ए खाद्य और सार्वजनिक वितरण विभाग, बी उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग डीपीआईआईटी, सी वित्तीय सेवा विभाग, डी भारी उद्योग विभाग। जवाब है बी उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग डीपीआईआईटी। भारत के तैंतालीसवें अंटार्कटिक अभियान में किन दो देशों के वैज्ञानिक शामिल हुए? ए सिंगापुर और मॉरिशस, बी बांग्लादेश और भूटान, सी मॉरिशस और बांग्लादेश, डी नेपाल और म्यांमार। जवाब है सी मॉरिशस और बांग्लादेश। 2024 हेनले पासपोर्ट सूचकांक के अनुसार भारत का स्थान क्या है? ए तिरासीवां, बी अस्सीवां, सी बयासीवां, डी नब्बेवां। जवाब है बी अस्सीवां। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीर्थ स्थलों पर स्वच्छता को बढ़ावा देने के लिए कौन सी पहल शुरू की है? ए स्वच्छ तीर्थ यात्रा परियोजना, बी स्वच्छ मंदिर अभियान, सी स्वच्छ भारत पहल, डी पवित्र स्थल स्वच्छता कार्यक्रम। जवाब है बी स्वच्छ मंदिर अभियान। हाल ही में किस प्रिंटिंग प्रेस ने Modi energising a green future नामक पुस्तक प्रकाशित की? A Pentagon Press, B Penguin Random House, C Acme Printing Press, D Harper Collins प्रकाशक। जवाब है ए पेंटागन प्रेस। हाल ही में RAILWAY बोर्ड के सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? A Aruna Nair IRPS, B Arun Kumar IPS, C Preeti Singh IPS, D Swati Sharma IAS. जवाब है ए अरुणा नायर आईआरपीएस। हाल ही में दक्षिणी नौसेना कमान में चीफ ऑफ स्टाफ का पद किसे ग्रहण किया गया है? A admiral Naveen Kumar, B vice admiral Arjun Singh, C commodore Priya Ranjan Sharma, D rear admiral Upal Kundu. जवाब है D rear admiral Upal Kundu. Henley passport index 2023 के अनुसार किस देश का पासपोर्ट दुनिया का सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट है?
A UK, B Japan, C Bharat, D USA. जवाब है बी जापान। जापानी नागरिक दुनिया भर के एक सौ तिरानवे देशों में वीजा मुक्त यात्रा कर सकते हैं। छब्बीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का मेजबान कौन सा राज्य है? A Kerala, B Karnataka, C Bihar, D Paschim Bengal. सही जवाब है बी कर्नाटक। खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने कहा कि इस साल के युवा महोत्सव की थीम विकसित युवा विकासशील भारत है। नई एकीकृत खाद्य सुरक्षा योजना का नया नाम क्या है? ए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, बी प्रधानमंत्री अंत्योदय अन्न योजना, सी प्रधानमंत्री अन्न रक्षा योजना, डी प्रधानमंत्री विकास योजना। जवाब है ए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। हाल ही में कर्नाटक सरकार ने बेरोजगार स्नातकों और डिप्लोमा धारकों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए कौन सी योजना शुरू की है? ए युवा निधि योजना, बी युवा विकास के लिए राज्य कार्यक्रम, सी कौशल विकास योजना, डी युवा शक्ति योजना। जवाब है ए युवा निधि योजना। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय ऊंट महोत्सव भारत के किस शहर में शुरू किया गया? A Jaisalmer, Rajasthan, B Kutch, Gujarat, C Indore, Madhya Pradesh, D Bikaner, Rajasthan. जवाब है डी बीकानेर, राजस्थान। कुंभ मेले के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा मेला गंगा सागर मेला भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? A Mizoram, B Paschim Bengal, C Goa, D Karnataka. जवाब है बी पश्चिम बंगाल। भारत के किस बैंक ने ग्रीन रूपी टर्म डिपॉजिट की शुरुआत की है? ए Bharatiya state bank SBI, B HDFC bank, C ICICI bank, D Indian bank. जवाब है ए भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई। पीएमई बस सेवा योजना के लिए कौन सा मंत्रालय जिम्मेदार है? ए आवास और शहरी मामलों का मंत्रालय, बी वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय, सी ग्रामीण विकास मंत्रालय, डी सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय। जवाब है ए आवास और शहरी मामलों का मंत्रालय। हाल ही में समाचारों में देखी गई पुंगनूर गाय भारत के किस राज्य की मूल निवासी है? A Kerala, B Tamil Nadu, C Andhra Pradesh, D Mizoram. जवाब है सी आंध्र प्रदेश। भारत में भारतीय सेना दिवस किस तारीख को मनाया जाता है?
ए 16 जनवरी, बी 14 जनवरी, सी 12 जनवरी, डी 15 जनवरी। जवाब है डी 15 जनवरी। कच्ची खरेक खजूर, जिसे हाल ही में भौगोलिक संकेत जीआई टैग प्राप्त हुआ है, किस राज्य से संबंधित है? A Andhra Pradesh, B Gujarat, C Goa, D Bihar. जवाब है बी गुजरात। सिनोमिकुरस गोरेई, जो हाल ही में समाचारों में देखा गया, किस प्रजाति से संबंधित है? ए सांप, बी मछली, सी मेंढक, डी पक्षी। जवाब है ए सांप। नवें एशियाई शीतकालीन खेल का आधिकारिक नारा क्या है? ए सर्दियों का सपना, एशिया के बीच प्यार। बी वंडरलैंड की एकता, सी सर्दी विविधता में, डी दुनिया के बीच खेल। उत्तर है सर्दियों का सपना, एशिया के बीच प्यार। हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने चंद्रमा पर अपना पहला mobile robotic mission Viper rover आयोजित किया? ए यूरोपीय अंतरिक्ष agency, B NASA, C Roscosmos, D ISRO. उत्तर है बी नासा। विश्व व्यापार संगठन में भारतीय राजदूत के रूप में किसे नामित किया गया है? A Senthil Pandian, B Rajesh Nageswara Rao, C Vipin Prasad, D Divya Purushottam. उत्तर है A Senthil Pandian. PM e bus सेवा योजना के लिए कौन सा मंत्रालय जिम्मेदार है? ए आवास और शहरी मामलों का मंत्रालय, बी वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय, सी सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय, डी ग्रामीण विकास मंत्रालय। उत्तर है आवास और शहरी मामलों का मंत्रालय। ब्रह्मगिरी वन्यजीव अभयारण्य, जो हाल ही में खबरों में था, किस राज्य में स्थित है? A Tamil Nadu, B Kerala, C Karnataka, D Andhra Pradesh. उत्तर है सी डॉट कर्नाटक। कृष्णराज सागर बांध गुरुत्वाकर्षण बांध है जो किस राज्य में स्थित है? A Karnataka, B Rajasthan, C Madhya Pradesh, D Odisha. उत्तर है अ कर्नाटक। हाल ही में मुंबई में आयोजित जलवायु सम्मेलन 2024 का विषय क्या था? ए भारत के लिए हरित परिवर्तन को डिकोड करना, बी सतत भविष्य के लिए नवीकरणीय ऊर्जा समाधान। सी। जैव विविधता संरक्षण और जलवायु के लिए रणनीतियां। डी। जलवायु न्याय और समाज समानता। उत्तर है भारत के लिए हरित परिवर्तन को डिकोड करना। हाल ही में जारी क्लींजर सर्वे रिपोर्ट 2023 में सबसे स्वच्छ गंगा सिटी का पुरस्कार जीता है। A Alangal, B Varanasi, C Patna, D Haridwar. जवाब है बी वाराणसी। हाल ही में दमन दीप में आयोजित बीच गेम्स 2024 में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा? A Maharashtra, B Madhya Pradesh, C Uttar Pradesh, D Haryana. उत्तर है B Madhya Pradesh. What is India's rank among the world's most powerful armies in the Global Firepower Ranking? Global firepower ranking में दुनिया की सबसे शक्तिशाली सेनाओं में भारत का स्थान क्या है? ए सातवां, बी चौथा, सी तीसरा, डी नवा। जवाब है बी चौथा। Ministry of Statistics and Program Implementation launches which app to track fund flow for 2023? सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय ने 2023 के लिए फंड प्रवाह को ट्रैक करने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया? A Sakshi post, B e Sakshi, C Sakshi e paper, D Casho Sakshi. जवाब है B e Sakshi. With whom has the Maharashtra government signed an agreement for the state's first green ammonia plant? Maharashtra सरकार ने राज्य के पहले हरित अमोनिया संयंत्र के लिए किसके साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ए फिलिप्स उत्पाद, B Samsung electronics, C Inox air उत्पाद, डी जेब्रोनिक्स IT उत्पाद। जवाब है सी आइनॉक्स एयर उत्पाद। What is the IUCN status of the Gentoo penguin recently seen in the news? हाल ही में समाचारों में देखी गई जेंटू पेंगुइन की आईयूसीएन स्थिति क्या है? ए लुप्तप्राय, बी कम से कम चिंता का विषय, सी कमजोर, डी गंभीर रूप से संकटग्रस्त। उत्तर है बी कम से कम चिंता का विषय। हाल ही में चिली अंटार्कटिका में एक दुर्लभ सफेद जेंटू पेंगुइन देखा गया, जो कि 45 और 65 डिग्री दक्षिण अक्षांश के बीच दक्षिणी गोलार्ध में पाई जाने वाली विशेष प्रजाति है। What target has the government set to reduce accidental deaths by 2030? सरकार ने 2030 तक आकस्मिक मृत्यु को कम करने के लिए क्या लक्ष्य रखा है?
ए पचास परसेंट, बी चालीस परसेंट, सी साठ परसेंट, डी तीस परसेंट। उत्तर है ए पचास percent. FASTag, recently seen in the news, works on which of the following technologies? हाल ही में खबरों में देखा गया फास्टैग निम्नलिखित में से किस तकनीक पर काम करता है? ए वाईफाई फ्रीक्वेंसी पहचान, बी इंफ्रारेड फ्रीक्वेंसी पहचान, सी रेडियो फ्रीक्वेंसी पहचान, डी विद्युत आवृत्ति पहचान। उत्तर है सी रेडियो फ्रीक्वेंसी पहचान। On which date National Startup Day is celebrated in India? Bharat में राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? ए ग्यारह जनवरी, बी सत्रह जनवरी, सी सोलह जनवरी, डी सोलह फरवरी। उत्तर है सी सोलह जनवरी। हाल ही में समाचारों में देखी गई फारसी किस देश की आधिकारिक भाषा है? A Iran, B Iraq, C Afghanistan, D दक्षिण अफ्रीका। उत्तर है ए ईरान। फारसी एक प्रमुख ईरानी भाषा और ईरान में आधिकारिक भाषा है। इसके अतिरिक्त इसकी विविधताएं दारी और ताजिक क्रमशः अफगानिस्तान और ताजिकिस्तान में आधिकारिक दर्जा रखती हैं। भारत में वर्तमान में छह शास्त्रीय भाषाएं हैं: तमिल, संस्कृत, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम और उड़िया। भारत में राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस की थीम क्या है? A startup unlocking infinite potential, B startup ongoing infinite potential, C startup unlocking infinite programme, D startup ongoing infinite programme. जवाब है A startup unlocking infinite potential. Bharat के नंबर एक शतरंज खिलाड़ी का नाम क्या है? A Gukesh D, B Vidit Gujrathi, C Pentala Harikrishna, D Viswanathan Anand. जवाब है मुकेश डी। विश्व के शतरंज खिलाड़ियों में मुकेश डी का स्थान कौन सा है? ए बारहवां, बी सातवां, सी नौवां, डी दसवां। उत्तर है सी नौवां। एशिया के सबसे बड़े विमानन एक्सपो विंग्स इंडिया 2024 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? A Lucknow, B Jaipur, C Chennai, D Hyderabad. जवाब है डी हैदराबाद। भारत की पहली सौर ऊर्जा से चलने वाली नाव का संचालन किस नदी में किया जाएगा? अ यमुना नदी, बी गंगा नदी, सी घाघरा नदी, डी सरयू नदी। जवाब है डी सरयू नदी। Who was appointed as the Chief Staff Officer Operations of Eastern Naval Command? पूर्वी नौसेना कमान के चीफ स्टाफ ऑफिसर ऑपरेशन के रूप में किसे नियुक्त किया गया?
A. Shantanu Jha, B. Ajay Arora, C. Rajendra Shergill, D. Vinay Sinha. जवाब है अ. Shantanu Jha. Who will be the first impartial woman umpire appointed by ICC for a bilateral series? द्विपक्षीय श्रृंखला के लिए आईसीसी द्वारा नियुक्त पहली निष्पक्ष महिला अंपायर कौन होंगी? A. Anjum Chopra, B. Sue Redfern, C. Sophie Devine, D. Poonam Yadav. जवाब है B. Sue Redfern. The Panama Canal, which has been in discussion, connects which two oceans? Panama नहर, जो चर्चा में रही है, किन दो महासागरों को जोड़ती है? ए. अटलांटिक महासागर और प्रशांत महासागर, बी. अटलांटिक महासागर और हिंद महासागर, सी. हिंद महासागर और आर्कटिक महासागर, डी. प्रशांत महासागर और आर्कटिक महासागर। सही उत्तर ए. अटलांटिक महासागर और प्रशांत महासागर। What is Paramyrothecium indicum, recently seen in the news? हाल ही में खबरों में देखा गया पैरामाइरोथेसियम इंडिकम क्या है? ए. फूल वाला पौधा, बी. फाइटोपैथोजेनिक कवक, सी. शाकनाशी प्रतिरोधी फसल, डी. समुद्री प्रजातियां। सही उत्तर बी. फाइटोपैथोजेनिक कवक। Recently, Telangana collaborated with which organization to set up the Center for the Fourth Industrial Revolution, C4IR? हाल ही में तेलंगाना ने चौथी औद्योगिक क्रांति केंद्र सी चार I R की स्थापना के लिए किस संगठन के साथ सहयोग किया? ए. विश्व बैंक, बी. विश्व व्यापार संगठन, सी. विश्व आर्थिक मंच, डी. अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। सही उत्तर सी. विश्व आर्थिक मंच। Chandakadampara Wildlife Sanctuary, that was recently making news, is located in which state? Chandakadampara वन्यजीव अभयारण्य, जो हाल ही में खबरों में था, किस राज्य में स्थित है? A. Odisha, B. Chhattisgarh, C. Jharkhand, D. Madhya Pradesh. सही उत्तर ए. ओडिशा। Green Rooms, recently in the news, is associated with which country? Green Rooms, जो हाल ही में खबरों में है, किस देश से संबंधित है? ए. रूस, B. Israel, C. Ukraine, D. Iran. सही उत्तर C. Ukraine. Which IIT recently collaborated with Altair to establish the e-mobility simulation lab? किस आईआईटी ने हाल ही में ई मोबिलिटी सिमुलेशन लैब स्थापित करने के लिए अल्टेयर के साथ सहयोग किया है? A. IIT Bombay, B. IIT Madras, C. IIT Kanpur, D. IIT Roorkee. सही उत्तर B. IIT Madras. Which organization releases the annual Status of Education Report ACR? कौन सा संगठन वार्षिक शिक्षा स्थिति रिपोर्ट असेर जारी करता है?
A NGO Pratham foundation, B UNICEF, C विश्व आर्थिक मंच, डी विश्व बैंक। सही उत्तर A NGO Pratham foundation. Which organ of the body is most commonly affected by Crohn's disease, a type of inflammatory bowel disease IBD? शरीर का कौन सा अंग क्रोहन रोग, एक प्रकार की सूजन आंत्र रोग आईबीडी, से सबसे अधिक प्रभावित होता है? ए किडनी, बी दिल, सी फेफड़े, डी छोटी आंत। सही उत्तर डी छोटी आंत। Who won the title of Best Drama Series at the 75th Emmy Awards? पचहत्तरवें एमी अवार्ड्स में बेस्ट ड्रामा सीरीज का खिताब किसने जीता? A Succession, The Bear, The White Lotus, D Jury Duty. सही उत्तर वे Succession. Who recently launched the Secure Army Mobile Ecosystem Sambhav? हाल ही में सुरक्षित ARMY मोबाइल इकोसिस्टम संभव किसने लॉन्च किया? ए भारतीय नौसेना, बी भारतीय वायुसेना, सी भारतीय सेना, डी भारतीय तटरक्षक। सही उत्तर सी भारतीय सेना। Famous classical singer Prabha Atre, who passed away recently, belonged to which gharana? प्रसिद्ध शास्त्रीय गायिका प्रभा अत्रे, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस घराने से संबंधित थीं? ए ग्वालियर घराना, बी पटियाला घराना, सी किराना घराना, डी रामपुर घराना। सही उत्तर सी किराना घराना। According to the recent report of Forbes, which is the strongest currency in the world? Forbes की हाल की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सबसे मजबूत करेंसी कौन सी है? अ बहरीनी दीनार, बी कुवैती दीनार, C euro, D US dollar. जवाब है बी कुवैती दीनार। Who led the main ritual of the much-awaited consecration ceremony of Sri Ram Lala in Ayodhya? Ayodhya में श्री रामलला के बहुप्रतीक्षित प्राण प्रतिष्ठा समारोह के मुख्य अनुष्ठान का नेतृत्व किसने किया? अ Draupadi Murmu, B Narendra Modi, C Amit Shah, D Yogi Adityanath. जवाब है B Narendra Modi. Who is the chief architect of the construction of Ayodhya Ram Temple? Ayodhya Ram मंदिर निर्माण के मुख्य वास्तुकार कौन है? अ Ram Sutar, B Chandrakant Sompura, C Arun Yogiraj, D Jagan Mohan. जवाब है B Chandrakant Sompura. Who is the author of the Tamil novel Nand and Aurangzeb, Conversations with Aurangzeb? Tamil उपन्यास नानथान औरंगजेब, कन्वर्सेशंस विद औरंगजेब के लेखक कौन है?
A. Charu Nivedita, B. Amitav Ghosh, C. Nandini Krishnan, D. Kiran Desai. जवाब है A. Charu Nivedita. Who was recently appointed the Director General of Sashastra Seema Bal? किसे हाल ही में सशस्त्र सीमा बल का महानिदेशक नियुक्त किया गया? अ, Daljit Singh Chaudhary, B. Ajay Singh, C. Vinay Kumar Sinha, D. Rashmi Shukla. जवाब है Daljit Singh Chaudhary. In which state was the India International Science Festival organized? Bharat अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया? अ. Uttar Pradesh, B. Madhya Pradesh, C. Rajasthan, D. Haryana. जवाब है D. Haryana. Which country has recently signed an agreement with the United States to purchase Tomahawk missiles? किस देश ने हाल ही में टॉमहॉक मिसाइलें खरीदने के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? A. Iran, B. Bharat, C. चीन, डी. जापान। जवाब है D. Japan. Which state recently launched the My School My Pride campaign for education transformation? हाल ही में किस राज्य ने शिक्षा परिवर्तन के लिए my school my pride अभियान शुरू किया? A. Himachal Pradesh, B. Madhya Pradesh, C. Uttar Pradesh, D. Haryana. जवाब है A. Himachal Pradesh. In which state is Sultanpur Bird Sanctuary, which was in news recently, located? हाल ही में खबरों में रहा सुल्तानपुर पक्षी अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? A. Uttar Pradesh, B. Haryana, C. Punjab, D. Sikkim. जवाब है B. Haryana. Pendyala Lakshmi Priya, who was awarded the Prime Minister's National Children's Award, is related to which dance? Pendyala Lakshmi Priya किस नृत्य से संबंधित है जिन्हें प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? अ. Bharatanatyam, B. Kuchipudi, C. Mohiniyattam, D. Kathak. जवाब है B. Kuchipudi. Who is the president of the 78th session of the United Nations General Assembly who is currently on a visit to India? संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष कौन है जो इस समय भारत की यात्रा पर है? अ. Antonio Guterres, B. Dennis Francis, C. Ajay Bagga, D. Ruchira Kamboj. जवाब है बी. डेनिस फ्रांसिस। प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना निम्न में से किससे संबंधित है? Pradhan Mantri Suryodaya Yojana is related to which of the following?
अ, सूरजमुखी की खेती से, बी ग्रामीण आवास से, सी बाल स्वास्थ्य से, डी रूफटॉप सोलर पैनल से। उत्तर है डी रूफटॉप सोलर पैनल से। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार दो शून्य दो चार संस्थागत श्रेणी में किसे प्रदान किया गया? Who was awarded the Subhash Chandra Bose Disaster Management Award 2024 in the institutional category? केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, बी साठ parachute field hospital UP, C केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, डी नेशनल Coast Gaurd. उत्तर है बी साठ parachute field hospital UP. Copper की खोज और खनन परियोजनाओं के लिए भारतीय प्रतिनिधिमंडल किस देश की यात्रा पर जाएगा? Which country will the Indian delegation visit for copper exploration and mining projects? A. Zambia, B. Chile, C. Argentina, D. Kenya. जवाब है अ जाम्बिया। बैडमिंटन में हाल ही में इंडिया ओपन 2024 फीट महिला एकल टाइटल किसने जीता? In badminton, who recently won the India Open 2024 women's singles title? A. Tai Tzu Ying, B. PV Sindhu, C. Ankita Raina, D. Chen Yufei. जवाब है ताई जुयिंग। भारत में प्रतिवर्ष पराक्रम दिवस कब मनाया जाता है? When is Parakram Diwas celebrated every year in India? A. 21 January, B. 22 January, C. 23 January, D. 24 January. जवाब है सी 23 जनवरी। What is the primary objective of the Strategic Interventions for Green Hydrogen Transition SITE program, which has recently been in the news? Green hydrogen transition SITE कार्यक्रम के लिए रणनीतिक हस्तक्षेप का प्राथमिक उद्देश्य क्या है, जो हाल ही में खबरों में रहा है? ए. नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों को बढ़ावा देना, बी. हरित हाइड्रोजन उत्पादन, सी. परमाणु ऊर्जा पहल का समर्थन करना, डी. कार्बन कैप्चर प्रौद्योगिकियों को आगे बढ़ाना। उत्तर है बी. हरित हाइड्रोजन उत्पादन। What is the IUCN status of Great Indian Bustard recently seen in the news? हाल ही में समाचारों में देखी गई ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की आईयूसीएन स्थिति क्या है? ए. गंभीर रूप से संकटग्रस्त, बी. लुप्तप्राय, सी. कमजोर, डी. कम से कम चिंता का विषय। उत्तर है ए. गंभीर रूप से संकटग्रस्त। Where was the 19th Non-Aligned Movement NAM summit held? 19वां गुटनिरपेक्ष आंदोलन शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? A. Brazil, B. Delhi, C. Kampala, D. Ghana.
उत्तर है C Kampala. Bureau of Police Research and Development, BPRD, that was recently in news, comes under which ministry? Police अनुसंधान एवं विकास ब्यूरो बीपीआरडी, जो हाल ही में खबरों में था, किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? ए. गृह मंत्रालय, बी. रक्षा मंत्रालय, सी. वित्त मंत्रालय, डी. कॉरपोरेट मामलों का मंत्रालय। उत्तर है ए. गृह मंत्रालय। Which one of the following is the highest point of the Aravalli Range? निम्नलिखित में से कौन सा अरावली पर्वतमाला का उच्चतम बिंदु है? A. Guru Shikhar, B. Jharol, C. Achalgarh, D. Gogunda. उत्तर है A. Guru Shikhar. Who inaugurated the All India campaign, Our Constitution, Our Respect? Akhil Bharatiya अभियान हमारा संविधान हमारा सम्मान का उद्घाटन किसने किया? अ. Jagdeep Dhankhar, B. Rajnath Singh, C. Amit Shah, D. S Jaishankar. जवाब है Jagdeep Dhankhar. Which player won the ICC Men's T20I Cricketer of the Year award? ICC Men's T20I Cricketer of the Year का अवार्ड किस खिलाड़ी ने जीता? अ. David Warner, B. Shubman Gill, C. Suryakumar Yadav, D. Glenn Maxwell. जवाब है C. Suryakumar Yadav. Who has directed the documentary film To Kill a Tiger nominated for Oscar 2024? Oscar 2024 के लिए नॉमिनेट हुई documentary film To Kill a Tiger का निर्देशन किसने किया है? अ. Christopher Nolan, B. Nisha Pahuja, C. David Oppenheim, D. Andy Cohen. जवाब है B. Nisha Pahuja. Who has become the second Indian to win gold medal in the Asian Marathon Championship? एशियाई मैराथन चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले दूसरे भारतीय कौन बने हैं? अ. Dheeraj Sinha, B. Maan Singh, C. Manvendra Kohli, D. Rohit Yadav. जवाब है B. Maan Singh. Who won the Polly Umrigar Award at the BCCI Awards 2024 for the session 2022 to 23? सत्र 2022 से 23 के लिए बीसीसीआई अवार्ड 2024 में पॉली उमरगर अवार्ड किसने जीता? अ. Jasprit Bumrah, B. Mohammed Shami, C. Shubman Gill, D. Ravichandran Ashwin. जवाब है C. Shubman Gill. Karpoori Thakur will be awarded Bharat Ratna posthumously. He was the former chief minister of which state? Karpoori Thakur को भारत रत्न मरणोपरांत से सम्मानित किया जाएगा। वह किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? अ. Uttar Pradesh, B. Bihar, C. Madhya Pradesh, D Haryana. जवाब है B Bihar. What is Andrographis theniensis seen in the news recently? हाल ही में समाचारों में देखी गई एंड्रोग्राफिस थेनिएंसिस क्या है? ए एक पौधा, बी फूल, सी बैक्टीरिया, डी कवक। उत्तर है ए एक पौधा। Recently, which global financial institution has become the lead investor in India's largest renewable energy infrastructure investment trust? हाल ही में कौन सा वैश्विक वित्तीय संस्थान भारत के सबसे बड़े नवीकरणीय ऊर्जा अवसंरचना निवेश ट्रस्ट में मुख्य निवेशक बन गया है? ए यूरोपीय निवेश बैंक, बी विश्व बैंक, सी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष IMF, D Asian Infrastructure Investment Bank AIIB. उत्तर है D Asian Infrastructure Investment Bank. Which two other countries participated in exercise Desert Knight organized by Indian Air Force? भारतीय वायुसेना द्वारा आयोजित अभ्यास डेजर्ट नाइट में किन दो अन्य देशों ने भाग लिया? ए मिस्र और सूडान, बी फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात, सी फ्रांस और रूस, डी संयुक्त अरब अमीरात और मिस्र। उत्तर है बी फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात। Where was the 42-day Mahamandal Utsav inaugurated? बयालीस दिवसीय महामंडल उत्सव का उद्घाटन कहाँ किया गया? A Haryana, B Chhattisgarh, C Uttar Pradesh, D Rajasthan. उत्तर है C Uttar Pradesh. Why is Retba Lake commonly called the Pink Lake? Retba झील को आमतौर पर गुलाबी झील क्यों कहा जाता है? ए राजहंस की उपस्थिति, बी हेलोफिलिक हरे शैवाल की प्रचुरता, सी पानी में उच्च लौह सामग्री, डी आसपास के परिदृश्य का प्रतिबिंब। उत्तर है बी हेलोफिलिक हरे शैवाल की प्रचुरता। Who has become the second company in the world to cross the market capitalization of trillion? Trillion का बाजार पूंजीकरण पार करने वाली दुनिया की दूसरी कंपनी कौन बनी है? A Microsoft, B Apple, C TCS, D Tesla. जवाब है माइक्रोसॉफ्ट। दिग्गज टेक्नोलॉजी कंपनी माइक्रोसॉफ्ट का बाजार पूंजीकरण तीन ट्रिलियन डॉलर को पार कर गया है। माइक्रोसॉफ्ट आईफोन निर्माता कंपनी एप्पल के बाद यह आंकड़ा छूने वाली दूसरी कंपनी है। फिलहाल एप्पल दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी है। Who is the chief guest of this year's Republic Day celebrations? इस वर्ष गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि कौन है? A Emmanuel Macron, B Joe Biden, C Abdel Fattah al Sisi, D Rishi Sunak. जवाब है Emmanuel Macron. Which Indian company has received approval for generic medicines from the U.S. health regulator? किस भारतीय कंपनी को अमेरिकी स्वास्थ्य नियामक से जेनेरिक दवाओं के लिए मंजूरी मिली है?
A. Sun Pharmaceutical, B. Cipla Limited, C. Zydus, D. Lupin. उत्तर है C. Zydus. When is National Voters Day celebrated every year? राष्ट्रीय मतदाता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? अ 24 जनवरी, बी 25 जनवरी, सी 26 जनवरी, डी 22 जनवरी। जवाब है बी 25 जनवरी। What was India's direct taxes to GDP ratio in FY23? FY तेईस में भारत का प्रत्यक्ष कर से अनुपात क्या था? ए चार दशमलव पाँच परसेंट, बी छह दशमलव एक एक परसेंट, सी सात दशमलव आठ परसेंट, डी पाँच दशमलव दो परसेंट। उत्तर है बी छह दशमलव एक एक percent. Where is INS Kattabomman radar station located? INS Kattabomman radar station कहाँ स्थित है? A Visakhapatnam, B Tirunelveli, C Vikarabad, D Pudur. जवाब है B Tirunelveli. Who is leading the X three mission to ISS? ISS पर एक्स तीन मिशन का नेतृत्व कौन कर रहा है? A Elon Musk, B Michael Lopez Alegria, C Alper Gezeravci, D Marcus Wandt. सही जवाब है B Michael Lopez Alegria. Where is the world's first black tiger safari being established? विश्व की पहली ब्लैक टाइगर सफारी कहाँ स्थापित की जा रही है? A Kerala, B Rajasthan, C Odisha, D Madhya Pradesh. जवाब है C Odisha. Who inaugurated Kaushal Bhawan in India? Bharat में कौशल भवन का उद्घाटन किसने किया? ए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, बी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, सी कौशल विकास और उद्यमिता मंत्री, डी भारत के मुख्य न्यायाधीश। जवाब है बी राष्ट्रपति Draupadi Murmu. The Grantha script, which was once used to write Sanskrit, was primarily from which Indian state? ग्रंथ लिपि, जिसका उपयोग एक समय संस्कृत लिखने के लिए किया जाता था, मुख्य रूप से किस भारतीय राज्य से थी? A Tamil Nadu, B Kerala, C Andhra Pradesh, D Karnataka. सही उत्तर ए तमिलनाडु। Disease X seen in the news recently is related to which of the following? Disease X, जो हाल ही में समाचारों में देखी गई, निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ए भविष्य की महामारी के लिए काल्पनिक रोगजनक, बी फंगल रोग, सी पौधों की बीमारी, डी आनुवंशिक रोग। सही उत्तर ए भविष्य की महामारी के लिए काल्पनिक रोगजनक। What is the name of the first large language model recently launched in India by Corover.ai? Corover.ai द्वारा हाल ही में भारत में पेश किए गए पहले बड़े भाषा मॉडल का नाम क्या है?
A. Rover GPT, B. Auto GPT, C. Chat GPT, D. Bharat GPT. सही उत्तर D. Bharat GPT. Where was the 44th All India Criminology Conference of National Forensic Science University, NFSU, held? National Forensic Science University, NFSU, का चवालीसवां अखिल भारतीय अपराध विज्ञान सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? A. Jaipur, B. Gandhinagar, C. Lucknow, D. Indore. सही उत्तर B. Gandhinagar. Recently, India overtook which country to become the fourth largest equity market globally? हाल ही में भारत विश्व स्तर पर चौथा सबसे बड़ा इक्विटी बाजार बनने में किस देश से आगे निकल गया? A. Hong Kong, B. Singapore, C. Sri Lanka, D. Australia. सही उत्तर A. Hong Kong. Border Security Force, BSF, comes under which ministry? सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? ए. विदेश मंत्रालय, बी. रक्षा मंत्रालय, सी. गृह मंत्रालय, डी. विद्युत मंत्रालय। सही उत्तर सी. गृह मंत्रालय। The zombie virus seen in the news recently is related to which of the following? हाल ही में समाचारों में देखा गया ज़ोंबी वायरस निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ए. प्राचीन वायरस आर्कटिक परमाफ्रॉस्ट में जमे हुए हैं। बी. अंतरिक्ष में पाया गया वायरस। सी. रोग एक्स। डी. कोविड उन्नीस। सही उत्तर ए. प्राचीन वायरस आर्कटिक परमाफ्रॉस्ट में जमे हुए हैं। Took oath as chief minister for the record ninth time. किसने रिकॉर्ड नौवीं बार मुख्यमंत्री की शपथ ली? A. Nitish Kumar, B. Mohan Singh, C. Hemant Soren, D. Pinarayi Vijayan. जवाब है A. Nitish Kumar. Hirak Jayanti is related to which of the following? Hirak Jayanti निम्न में से किससे संबंधित है? ए. सर्वोच्च न्यायालय समारोह, बी. संसद भवन समारोह, सी. अमृत धरोहर योजना, डी. गणतंत्र दिवस समारोह। जवाब है ए. सर्वोच्च न्यायालय समारोह। In which book of 1669 are orders given to Hindu governors to destroy their temples? एक हजार छह सौ उनहत्तर की किस पुस्तक में हिंदू राज्यपालों को उनके मंदिर नष्ट करने के आदेश दर्ज है? ए. किताबुल हिंद, बी. खुलासातुत, सी. मासिर आलमगिरी, डी. तुजुक ए जहांगीरी। जवाब है सी. मासिर आलमगिरी। Where is the military exercise being conducted between India and Saudi Arabia? Bharat और सऊदी अरब के बीच सैन्य अभ्यास कहाँ किया जा रहा है?
A Gujarat, B Rajasthan, C Karnataka, D Punjab. जवाब है B Rajasthan. Who won the Australian Open 2024 men's singles title? Australian Open 2024 का मेंस सिंगल्स टाइटल किसने जीता? A Novak जोकोविच, B Jannik Sinner, C Daniil Medvedev, D Rohan Bopanna. जवाब है B Jannik Sinner. With whom has Tata signed an agreement to set up India's first private helicopter assembly line? Tata ने भारत की पहली प्राइवेट हेलीकॉप्टर असेंबली लाइन स्थापित करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? A Airbus, B Boeing, C Lockheed Martin, D GE Aviation. जवाब है A Airbus. Which state government has recently launched Road Safety Force? किस राज्य सरकार ने हाल ही में सड़क सुरक्षा बल की शुरुआत की है? A Bihar, B Punjab, C Uttar Pradesh, D Haryana. जवाब है B Punjab. Where was the 84th All India Presiding Officers Conference held? चौरासीवां अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? A Mumbai, B Bhopal, C New Delhi, D Chennai. जवाब है A Mumbai. Is the Armado mentioned in the news recently? हाल ही में समाचारों में उल्लिखित आर्मडो क्या है? ए इलेक्ट्रिक वाहन, बी बैलिस्टिक मिसाइल, सी उपग्रह, डी बख्तरबंद लाइट स्पेशलिस्ट वाहन एएलएसवी। जवाब है डी बख्तरबंद लाइट स्पेशलिस्ट वाहन। A. Who has become the first woman to get the post of Subedar in the Indian Army? भारतीय सेना में सूबेदार का पद पाने वाली पहली महिला कौन बन गई है? A Preeti Rajak, B Rajeshwari Kumari, C Manisha Keer, D Shreyasi Singh. जवाब है A Preeti Rajak. Market Access Initiative MAI scheme, which was seen in the news, is related to which of the following? Market Access Initiative योजना जो समाचारों में देखी गई थी, निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ए आयात प्रोत्साहन योजना, बी निर्यात प्रोत्साहन योजना, सी रोजगार संबंधी योजना, डी नवीकरणीय ऊर्जा। जवाब है बी निर्यात प्रोत्साहन योजना। What type of satellite is INSAT 3DS recently launched by ISRO? हाल ही में इसरो द्वारा लॉन्च किया गया 3DS किस प्रकार का उपग्रह है?
ए भूस्थैतिक उपग्रह, बी मौसम विज्ञान उपग्रह, सी संचार उपग्रह, डी पृथ्वी अवलोकन उपग्रह। जवाब है बी मौसम विज्ञान उपग्रह। Dogri folk dance is a famous folk dance of which state slash union territory? Dogri लोक नृत्य किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? A Assam, B Jammu, C Arunachal Pradesh, D Lakshadweep. जवाब है B Jammu. Directorate of Revenue Intelligence DRI belongs to which ministry? राजस्व खुफिया निदेशालय डीआरआई किस मंत्रालय से संबंधित है? ए कॉरपोरेट मामलों का मंत्रालय, बी वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय, सी वित्त मंत्रालय, डी रक्षा मंत्रालय। जवाब है सी वित्त मंत्रालय।